प्रिय दोस्तों नमस्कार, मैं दीपेश कुमार। आज आप लोगों को BA BSc ka Psychology ka Practical exam का कॉपी कैसे भरा जाता है, कैसे लिखा जाता है, उसके बारे में बताने जा रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं क्या है। जैसे कि आप लोग कॉपी खरीदने के लिए जाइएगा तो उसके बाद साथ में आपका एक किताब भी दिया जाता है, जो आप किताब देख के आप अपना Practical kopi, किताब देख के आप अपना Practical kopi बनाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए हमारा मुख्य जो पेज है वो होता है सर्टिफिकेट पेज। क्या होता है? Certificate page. तो फर्स्ट में सबसे पहले आपका है नेम। क्या है? नेम। तो जो स्टूडेंट अपना कॉपी बना रहा है उस स्टूडेंट का नाम यहाँ होगा, उस स्टूडेंट का यहाँ पे नाम होगा। उसके बाद क्लास, यानी आप किस क्लास का प्रैक्टिकल बना रहे हैं, BA Part–1 का, 2 का, थर्ड का, जो भी बना रहे हैं, लेकिन ये पर्सनल पार्ट 2 का कॉपी ऑलरेडी हम बना चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपका रोल नंबर आता है। इसी रोल नंबर में बहुत बच्चा फंसता है कि सर इसमें कौन सा रोल नंबर हो, कॉलेज का हो या यूनिवर्सिटी का रोल नंबर, तो आप इसमें कॉलेज का रोल नंबर डालिएगा। उसके बाद एग्जाम नंबर, ये कॉलम आप छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद इंस्टीट्यूट, तो इंस्टीट्यूट में आप जिस कॉलेज से पढ़ाई कर रहे हैं उस कॉलेज का आप यहाँ नाम डालिएगा। इस कॉलम को आपको छोड़ देना है, इस कॉलम के बारे में आपको कॉलेज में बता दिया जाएगा। उसके बाद ईयर्स में आप जिस ईयर्स में Practical kopi बना रहे हैं, दे रहे हैं, उसका इसमें आप ईयर्स लिख दीजिएगा। उसके बाद आप डायरेक्ट आइएगा कि आप इस कौन सा सब्जेक्ट का कॉपी का प्रैक्टिकल बना रहे हैं वो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा। फिर यहाँ पे जो स्टूडेंट हैं वो अपना सिग्नेचर करेंगे और जस्ट नीचे आएंगे, यहाँ पे डेट लिखेंगे जिस डेट में प्रैक्टिकल बना रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट आना है, इस भाग को आपको छोड़ देना है, इस भाग को आपको छोड़ देना है, ये भाग आपका प्रिंसिपल के लिए है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, अगला वीडियो में हम शो करते हैं।